गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 42 आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डालिए, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिखिए। बेटा अभी तक ये मेरे पास इंग्लिश मीडियम में ही आई है, हिंदी मीडियम में आती है तो मैं हिंदी मीडियम में भी आप लोग को शेयर कर दूँगी। फिलहाल ये इंग्लिश मीडियम में ही आई है अभी मेरे पास, इसलिए मैं आपको इंग्लिश मीडियम में ही दे रही हूँ। तो आज फिर हम लोग डिस्टेंस के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन आज हम लोग टाइम ग्राफ को सीखेंगे, ठीक है। यहाँ लिखा है well going for a school picnic. एक स्कूल पिकनिक में सोनिया डिसाइडेड, सोनिया ने डिसाइड करा था to note the reading on the odometer of the bus after every thirty minutes till the end of the January. उसने ये डिसाइड किया था कि जब तक कि हमारी जर्नी ख़त्म नहीं हो जाती, हमारा सफ़र ख़त्म नहीं हो जाता, मैं बस के ऑडोमीटर पर जाके कि ऑडोमीटर क्या बताता है कि गाड़ी कितने किलोमीटर तक चल चुकी है, यही बताता है, है ना। तो उसने कहा कि हम हर तीस मिनट बाद यानी हर आधे घंटे बाद जाएंगे और उसकी, अ, जो कितने किलोमीटर चला है वो हम नोट डाउन करके लाएंगे, ठीक है। अब यहाँ आपका क्वेश्चन लिखते हैं, which quantity is measured by odometer. Odometer के, अ, द्वारा जो क्वांटिटी मेजर की जाती है वो क्या है? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं।
अब इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, the odometer is measure the distance move by the vehicle. यानी कि ऑडोमीटर जो है वो किसी व्हीकल का, किसी गाड़ी का कितना डिस्टेंस उस गाड़ी ने कवर किया ये मापता है, और किस में मापता है, किलोमीटर में मापता है, ठीक है। लिख लेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए लिखा है Sonia noted the following table. अब सोनिया ने इस टेबल को बनाया, जब वो आठ बजे गई तो ऑडोमीटर की रीडिंग इतनी थी, इसका मतलब बिल्कुल ज़ीरो डिस्टेंस था, ठीक है, उसने कुछ भी डिस्टेंस कवर नहीं किया। फिर साढ़े आठ बजे ऑडोमीटर की रीडिंग इतनी हो गई, इससे उसे पता चल गया कि भैया उसने बीस किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर लिया है, ठीक है। उसके बाद ऑडोमीटर की, अ, दूरी जो इतनी हो गई, जिससे उसे पता चला कि अभी टोटल उस गाड़ी चालीस किलोमीटर चल चुकी है, आधे घंटे में गाड़ी कितनी चली ये उसे नहीं मालूम है, क्योंकि यहाँ जो आपको डिस्टेंस बता रहे हैं ये शुरू से चल रहा है और बिल्कुल डेस्टिनी जहाँ पे उन्हें जाना है वहाँ तक ही ये चलेगा, ठीक है। यानी यहाँ पे देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी बढ़ रहा है, है ना। तो अब यहाँ देखिए Sonia had no idea to measure the speed और the position of the bus at particular time. अब सोनिया को इसका आइडिया नहीं मिल रहा कि वो किस तरह से इसको नापे के पर्टिकुलर टाइम में बस ने कितना चला। तो हर टीचर, उसके टीचर ने कहा, टोल्ड हर, उससे कहा to draw distance time graph. अब एक काम करो, आप डिस्टेंस टाइम ग्राफ बना लो to get more information from the data show, ताकि जो डाटा आपने शो किया है उसके बारे में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके, ठीक है।
तो उसने क्या किया, उसने ऐसे टाइम ग्राफ बनाया कि भाई ज़ीरो पे थी गाड़ी और आठ बजे हमने टाइम स्टार्ट करा और उसने आठ से साढ़े आठ, नौ, साढ़े नौ, दस, दस बजे तक टाइम लिया, ठीक है। और फिर उसने डिस्टेंस देखा कि जब उसने गाड़ी ने चलना शुरू करा था तब तो गाड़ी ज़ीरो पे थी, लेकिन साढ़े आठ बजे गाड़ी बीस पे पहुंच गई थी, फिर उसके बाद गाड़ी चालीस पे पहुंची, फिर साढ़े नौ बजे साठ पे और लास्टली वो पहुंच गई अस्सी पे दस बजे, है ना। जहाँ पे ये दोनों लाइनें आपस में काटती हैं यहाँ पे हम डॉट बनाते चले गए और इस तरह से हमारा लाइन ग्राफ बन गया। अब देखिए यहाँ पे आपको इसी लाइन ग्राफ को बनाने के स्टेप्स दिए गए हैं, ठीक है। Step to draw distance time graph. Time graph को बनाने के लिए डिस्टेंस वो बताया गया है कि कैसे बनाएंगे। तो यहाँ लिखा consider the following data of the motion of the car. यहाँ पे आपको एक डाटा दिया गया है कार के मोशन का, इसको आप देखिए। अब क्या करना है, take a sheet of graph paper, आपको एक ग्राफ पेपर की शीट ले लेनी है। Draw two lines perpendicular each other on it mark, ठीक है। अब क्या करना है, आपको दो लाइंस ड्रॉ करनी है जो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगी। Mark the horizontal line O X, जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसको आप ओ एक्स रखिए, ठीक है। It is known as the X axis, जिसको हम बोलते हैं X axis. Similarly mark the vertical line, अब आपको एक वर्टिकल लाइन खींचनी है जिसका नाम आपको ओ वाई रखना है। It's called the Y axis, इसे हम लोग बोलते हैं वाई एक्सिस। क्लियर है यहाँ तक? Represent the time along X axis, the distance Y along Y axis कहते हैं। टाइम आपको एक्स एक्सिस पे दर्शाना है जबकि डिस्टेंस आपको वाई एक्सिस पे दर्शाना है। Choose the scale to represent the distance and other to the represent the time on the graph. अब आपको अपने हिसाब से स्केल को यहाँ चूज़ करना है कि यहाँ आप नंबर क्या रखने वाले हैं। तो इसको रखने का तरीका बेटा ये होता है कि आप सबसे छोटे नंबर को देखिए और सबसे बड़े नंबर को देखिए, उसी के हिसाब से इसके बीच में एक एक का, दो दो का, तीन तीन का, जितने का भी डिफरेंस आप रखना चाहें रख सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखिएगा कि जो डिफरेंस है वो बराबर होना चाहिए। ऐसा नहीं यहाँ आपने एक से दो रखा और यहाँ पे दो से पाँच कर दिया। अगर एक से दो है तो दो से तीन होगा, तीन से चार होगा, ठीक है, डिस्टेंस बराबर रहेगा। क्लियर है? तो अब यहाँ देखिए for example above data one metre, तो आप वन सेंटीमीटर, वन मिनट को वन सेंटीमीटर मान लीजिए और वन किलोमीटर को भी वन सेंटीमीटर मान लीजिए, जैसा कि इन्होंने यहाँ पे माना है, आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद उन्होंने क्या कहा, उसके बाद उन्होंने कहा mark the value for the time and the distance on the representative axis according to the scale of your chosen. अब आपको जिस हिसाब से आपने चूज़ करा उस हिसाब से आपको लाइंस ड्रॉ करनी है। जैसे अब टाइम में zero one two three four five है, ठीक है, तो टाइम देखिए ये ज़ीरो से शुरू होगा तो देखिए वन, अब वन दूसरा भी वन है तो वन, जहाँ पे दोनों वन काटेंगे यहाँ आपको एक पॉइंट मिल जाएगा। ऐसी टू टू, जहाँ पे दोनों काटेंगे यहाँ आपको पॉइंट मिलता चलेगा, आप उस जगह पे पॉइंट लगाते चलिए, जैसा कि यहाँ आप देख पा रहे हैं, है ना। ये देखिए यहाँ पे पॉइंट लग रहा है, ये देखिए।
इसी तरह से ये सारे पॉइंट लगाते चलिए और फिर उसके बाद इसको मिला देना है। ठीक है, देखिए लिखा mark the point on the graph paper to represent the each set of the value for the distance and the time. जैसा कि यहाँ आप देख पा रहे हैं डिस्टेंस और टाइम दोनों की यहाँ पे वैल्यूज पुट हो गई। ज्वाइन ऑल द पॉइंट्स, अब सारे पॉइंट्स को ज्वाइन कर दीजिए on the graph show as in the figure, जैसा कि आपको यहाँ दिखाया गया है। It is a straight line, ये एक स्ट्रेट लाइन बनेगी। This is the distance time graph for the motion of the car. इस ये क्या बन गया आपका, ये आपके कार के मोशन का डिस्टेंस ग्राफ बन गया। अब यहाँ पे आपको दूसरा क्वेश्चन लिखा है draw the distance time graph of the following motion. अब आपको इस मोशन के लिए भी डिस्टेंस का टाइम ग्राफ बनाना है। तो चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं और उसके बाद वीडियो को फिनिश करेंगे। आप इसे लिख सकते हैं, यहाँ पे आपका समय हो जाएगा, यहाँ आपकी दूरी हो जाएगी और इसको आप ग्राफ को बना लेंगे जैसा मैंने आपको सिखाया है, कर लेंगे। चलिए तो अच्छी वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। अच्छी वर्कशीट में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.